तीन कृषि कानूनों के विरोध में किसानों का आंदोलन लगातार जारी है। किसान आंदोलन में जहां महिलाएं कंधे से कंधा मिलाकर साथ दे रही हैं, तो वहीं बच्चे भी अपना योगदान देने में पीछे नहीं हटना चाहते। जी हां, हम बात कर रहे हैं एक 6 वर्षीय एकम की, जो रोजाना स्कूल से आने के बाद टाउन पार्क के पास चल रहे किसानों के धरना स्थल पर पहुंचता है और रात्रि के समय धरना स्थल पर लगे टेंट में एकम अपने दादा के सामने मोबाइल की रोशनी में बैठकर पढ़ता है ताकि उसकी पढ़ाई बाधित न हो।
पढ़ाई करते हो आप आगे?
हाँ।
घर नहीं जाते फिर आप?
नहीं।
यहाँ कौन बैठता है?
दादू।
अच्छा, तो अब यहाँ क्या कर रहे हो आप?
पढ़ाई कर रहे हैं।
घर नहीं जाते?
नहीं।
पढ़ाते हैं पापा आपके यहाँ पे?
हाँ।
तो ये यहीं रहते हैं?
हम्म।
क्योंकि घर पे हम किसान आंदोलन के कारण ज़्यादा देर घर में नहीं रह सकते। यहाँ सुबह से शाम तक यहाँ रहते हैं, तो जिस कारण हमें घर पर बच्चे को पढ़ा नहीं सकते और बच्चा यहाँ जिद करता है कि क्योंकि कोरोना के कारण स्कूल बंद है, इसलिए हम यहाँ लेके आते हैं, इनको पढ़ाते भी हैं और पार्क में घुमा भी देते हैं।
तो फिर ये आपके पास ही पढ़ता है यहाँ पे जी?
हाँ, यहीं हमारे पास ही पढ़ता है।
तो आप यहाँ आंदोलन में कितने दिन से हैं जी?
मैं लगातार 31 दिसंबर से ये लंगर चल रहा है, उसे लगातार मैं इस धरने पर बैठा हूँ यहाँ।
तो फिर आप इसको रात को पढ़ाते हो जी?
नहीं, रात को नहीं पढ़ाता मैं, रात को लेट हो जाता हूँ, इसलिए मैं नहीं पढ़ाता, क्योंकि रात को बच्चे तो अब जाके जाते ही सो जाएगा, इस कारण मैं इनको रात को।
बताया जा रहा है कि एकम के दादा लाभ सिंह पिछले 36 दिनों से घटना स्थल पर आने वाले किसानों के लिए खाद्य सामग्री की तैयारी व आंदोलन की रूपरेखा तैयार करते हैं, जिसके चलते वो कई बार घर भी नहीं जा पाते, तो बच्चा भी उनके पास बैठकर ही पढ़ाई करता है। कोरोना काल के चलते 1 फरवरी से स्कूल खोलने के बाद एकम ने स्कूल जाना शुरू किया, लेकिन उसके बावजूद उसने अपने दादा के पास धरना स्थल पर आना बंद नहीं किया ताकि वो भी उनका साथ दे सके। दिन में स्कूल से आने के बाद एकम सीधा धरना स्थल पर पहुंचता है, जिसके बाद उसके दादा को फुर्सत मिलने के बाद ही स्कूल का काम करवाने के लिए कहता है और बाद में उसके दादा उसे पढ़ाते हैं। देर रात्रि के बाद दोनों घर चले जाते हैं और फिर सुबह लाभ सिंह तो धरना स्थल पर आ जाते हैं, लेकिन एकम भी स्कूल से आने के बाद सीधा बैग लेकर धरना स्थल पर ही पहुंच जाता है। Tohana से सुशील सिंगला, पंजाब केसरी टीवी।